मानने वर मैं आज बताना चाहता हूँ आपको इसलिए बताना चाहता हूँ कि हमने सिर्फ टेरोरिजम के खिलाप आवाद नहीं उठाया है टेरोरिजम के खिलाप आवाद नहीं उठाया है इस पर आकरमक कारेवाही करी ऐसा नहीं है हमने टेर्रिज्म की एको सिस्टिम को खतम करने का काम किया है जो टेर्रिज्म को फाइनांस करते थे उन पर भी काम किया है एना ये द्वारा टेरर फाइनांस के केस 32 रजिस्टर के गए 2014 के पहले एक भी कर我知道 State Investigation Agency ने टेरर फाइनांस के केस 31 रजिस्टर किये पहले स्टेट इन्वेस्टिगेशन एजन्सी की जरूरत ही महसूस नहीं की गई थी और मानेवर दो सो उन्तीस टेरर फाइनांस केस में एरेश्ट हुई है एक सो पचास करोड की प्रोपटी सीस हुई है सत्यावन प्रोपटी सीस हुई है और SIA द्वारा 134 बैंक एकाउंट में लगबग लगबग 100 करोड से ज्यादा रितम को फ्रीज करने का काम दरे में दो हुई है यह जो कह रहे हैं क्या बदलाव आया मैं दिखाता हूँ बदलाव क्या है मानेवर आज मैं इतना कह रहे हुई है एक बहुत बड़ा कठोर नीणय सुरक्षा की द्रश्टी से हमने उठाए है मानेवर मैं आज बताना चाहता हूँ पहले 2014 के पहले और आर्टिकल 370 नाबूद होने के पहले आपने देखा होगा आतंकवादियों के जनाजों में 25-25,000 की भीड आति मैं सभी सदस्यों को कहना चाहता हूँ एक भी द्रुश्य भी देखा है 370 के बाद ना कोई नहीं करता साथ क्योंकि हमने नेनय किया है जो भी आतंकवादि मारा जाएगा उसी जग़ पे संपून धार्मिक सन्मान और रिति रिवाज के साथ वहीं दफना दिया जाएगी इस टॉन पेल्टिंग क्यों कम हुई जितनी नोकरियों की एडवर्टाइज है इसमें सरकार ने ताई कर लिया है कि स्टॉन पेल्टिंग का एक भी केस अगर रजिस्टर है तो वो परिवार में से किसी को नोकरी नहीं दिया क्यों ये विदेश बाग कर आतंकवाद करते हैं वो लोग दरे हैं क्योंकि हमने ताई किया है जिसका परिवार का जन पाकिस्तान बैठकर आतंकवाद को प्रोचान देता है उसके परिवार में किसी को नोकरी नहीं मिलेगी मानेवर हमने ताई किया है कि जो टेलिफॉन डेकोर्ड के आधार पर प्रस्तापीत होता है कि किसी का परिवार क्या व्यक्ति लिप्त है आतंकवाद को बढ़ावा देने में तो नौकरी में है तो भी उसको डिस्मिस करने के सर्वीस रूल्स हमने बना मनिवर जीरो टेरर प्लान और कंप्लीट एरिया डॉमिनेशन के मध्यम से पूरे टेरिस्ट प्रभावीत क्षेत्र को आज हमने सुरक्षित करने का काम किया है मनिवर आज मैं कहना चाहता हूँ जेल अड़ा बनकर खड़ी रही थी पड़ी रही थी नरेंद्र मूदी सरकार ने जेलों के अंदर जेहमर लगाकर सक्ती लगाने का काम किया है और 105 करोड की लागत से एक नई जेल बन रही है जो सिर्फ टेर्रिस्टों के लिए बनेगी मैं विश्वास के साथ कहता हूँ वो जेल की सुरक्षा कोई भेद नहीं पाएगा और टेर्रिस्जम के अंदर कोई अपना योगदा नहीं देगा